हाँ जी, नमस्कार, वंदे मातरम। BHATIA ASHRAM के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। पिछले कुछ दिनों से हम राजस्थान के इतिहास को एमसीक्यू के माध्यम से पढ़ रहे थे। सबसे पहले हमने जो आपके तीन पार्ट में राजस्थान के इतिहास को बताया था कि राजस्थान का प्राचीन इतिहास, राजस्थान का मध्यकालीन इतिहास और राजस्थान का आधुनिक इतिहास। तो राजस्थान के आधुनिक इतिहास को हम पढ़ रहे थे और आज का जो हमारा शिक्षण बिंदु उस राजस्थान के आधुनिक इतिहास से संबंधित ही है, जिसका नाम है राजस्थान का एकीकरण। तो आइए हम चर्चा करते हैं राजस्थान के एकीकरण को एमसीक्यू के माध्यम से। आज का हमारा पहला क्वेश्चन रहेगा। पहला क्वेश्चन इस प्रकार है कि सर, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में कितने राज्य, ठिकाने एवं केंद्र शासित प्रदेश थे? राज्य को उस समय रियासत भी कहते थे। कितनी रियासतें थी, कितने ठिकाने थे, कितने केंद्र शासित प्रदेश थे स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान की यहाँ बात की जा रही है। ऑप्शन आपके सामने चार हैं। पहले ऑप्शन में ए नंबर ऑप्शन है जिसमें लिखा हुआ है अठारह तीन एक, बी ऑप्शन उन्नीस तीन दो, सी ऑप्शन उन्नीस तीन एक, डी ऑप्शन इक्कीस एक तीन। तो इनमें से जो चार ऑप्शन में से जो सही ऑप्शन कौन सा रहेगा, तो वो आपका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन कैसे सही है कि सर स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में कितनी रियासतें थी? तो राजस्थान में उन्नीस रियासतें थी। तो फिर ठिकाने कितने थे? तो ठिकाने आपके थे तीन ठिकाने थे। तीन कौन कौन से थे? एक था आपका नीमराणा, नीमराणा, दूसरा कुशलगढ़ और तीसरा ठिकाना आपका था लावा था। ठीक है जी। और एक आपका क्या था, केंद्र शासित प्रदेश था, जिसे आप कह सकते हैं सर अजमेर मेरवाड़ा। अजमेर मेरवाड़ा जो केंद्र शासित प्रदेश था वो था स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में थे। तो ये इसका सही प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान का एकीकरण अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस से अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस से प्रारंभ होकर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन तक कितने चरणों में पूर्ण हुआ? यानी जो राजस्थान का जो एकीकरण किया गया था वो जो स्टार्टिंग डेट है अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस और इसकी जो समापन की बात हो रही है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, तो इस पूरे लंबे समय के दरमियान के अंतराल में तो कितने चरणों में राजस्थान का जो एकीकरण है वो पूर्ण हुआ? तो आप सभी को पता है इस प्रश्न का जो सही आंसर क्या है, आप सभी लोग कमेंट में लिखेंगे। ए ऑप्शन में छह है, बी ऑप्शन सात, सी ऑप्शन आठ, डी ऑप्शन नौ। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका है बी ऑप्शन है, क्योंकि राजस्थान का जो एकीकरण है वो सात चरणों में कंप्लीट होता है।
ठीक है जी, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या है, बी ऑप्शन है। आगे जैसे जैसे प्रश्न आते रहेंगे उन प्रश्नों के बारे में वो हम वहीं पर क्या करेंगे, डिटेल में चर्चा करेंगे। तो बताइए कि सात चरण कौन कौन से थे। जैसे पहला चरण आपका कौन सा था, मत्स्य संघ था। दूसरे चरण का नाम क्या था सर, कि दूसरे चरण का नाम था राजस्थान संघ कह दें या फिर पूर्वी राजस्थान कह दें। तीसरे चरण का नाम क्या था, संयुक्त राजस्थान था। चौथे चरण का नाम क्या था, वृद्ध राजस्थान था, वृद्ध राजस्थान था। और पांचवें चरण का नाम क्या था सर, पांचवें चरण का नाम था संयुक्त वृद्ध राजस्थान था, संयुक्त वृद्ध राजस्थान। छठे चरण का नाम क्या था, राजस्थान था। सातवें चरण का नाम हम कह सकते हैं कि सर वर्तमान राजस्थान कह सकते हैं, तो वर्तमान राजस्थान नाम करके कह सकते हैं। तो ये टोटल आपके जो सात चरण बने थे, जब तब जाकर के आपका राजस्थान का एकीकरण है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, अगला प्रश्न आपका है प्रश्न संख्या तीन, मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह ने छोटे छोटे राज्यों को मिलाकर एक बड़ी इकाई यानी राजस्थान यूनियन बनाने के उद्देश्य से 25-26 जून 1946 को राजस्थान, गुजरात और मालवा के राजाओं का एक सम्मेलन कहां बुलाया गया था? इस प्रश्न का जो आपको सही आंसर बताना है, चार ऑप्शन है, A option Gujarat, B Malwa, C Chittor, D Udaipur. तो इनमें से कौन सा ऑप्शन है वो सही है, वो आपको क्या लिखना है सर, कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या है सर, डी ऑप्शन सही है। तो इन्होंने मीटिंग जो कहाँ बुलाई गई थी, उदयपुर बुलाई गई, क्योंकि यहाँ का जो बात की जा रही है मेवाड़ का महाराणा है, तो महाराणा कौन है, भोपाल सिंह जी। तो उस समय राजधानी कौन सी थी, उदयपुर थी। तो मीटिंग कहाँ बुलाई जाएगी, उदयपुर। ठीक है जी, ये आपके तीसरे चरण में राजधानी बनती है, उससे पहले नहीं बनती है। ठीक है, लेकिन मेवाड़ के जो महाराणा थे वो कहाँ रह रहे थे, उदयपुर के आसपास ज्यादा रह रहे थे। ठीक है जी, हाँ जी। फिर हम बात करेंगे सर यहाँ कौन कौन से राजा, राजस्थान के सभी राजा, गुजरात के राजा और मालवा के राजाओं को यहाँ बुला करके सम्मेलन करवाया गया। इसके बाद में कहते हैं कि सर एक और सम्मेलन होता है। ठीक है, फिर बाद में ये जो राजस्थान यूनियन क्यों नहीं बनता है, इसका एक कारण ये है कि जो आपस में यहाँ के जो राजा थे उन राजाओं में क्या था, जो अविश्वास होने के कारण, पारस्परिक अविश्वास होने के कारण इस सम्मेलन को क्या कर दिया जाता है सर, ये जो राजस्थान यूनियन बननी थी वो बनती नहीं है। ठीक है जी, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या है, डी ऑप्शन है। चौथा प्रश्न है, किसकी अध्यक्षता में रियासती विभाग यानी सचिवालय की स्थापना की गई थी? First number option colonel James Tod, B Charles Metcalfe, C Sardar Vallabh Bhai Patel और फोर्थ नंबर है वीपी मेनन।
तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या रहेगा, सही आप आंसर रहेगा कि सर किसकी अध्यक्षता में, सरदार वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में एक रियासती विभाग का गठन किया जाता है, जिस गठन कब किया जाता है, 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को किया जाता है। 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को रियासती विभाग का गठन किया जाता है, जिसकी अध्यक्षता है वो कौन करते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल करते हैं। और उस विभाग का जो सचिव है वो कौन होते हैं, वीपी मेनन साहब होते हैं। ठीक है, तो यहाँ कर्नल जेम्स टॉड और चार्ल्स मेटकॉफ ये इनसे संबंधित यहाँ नहीं थे नाम। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपको क्या याद रखना, सी ऑप्शन रखना। अच्छा, रियासती विभाग का ये लोग क्या कर रहे थे, गठन कर रहे थे। ठीक है, तो अगला प्रश्न इनसे संबंधित है। पांचवा प्रश्न, रियासती सचिवालय ने घोषणा क्या की थी? जब रियासती विभाग का गठन हो गया तो उस समय रियासती विभाग ने ये कह दें या फिर आप सचिवालय कह दें, तो उन्होंने क्या क्या घोषणा की थी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर चार है, फर्स्ट नंबर ऑप्शन, स्वतंत्र भारत में राज्य, स्वतंत्र भारत में वह राज्य ही अपना अपना अस्तित्व रख सकेंगे जिनकी जनसंख्या कितनी है, दस लाख है। A number option. B number option में और वार्षिक आय एक करोड़ रुपए होगी। ठीक है, ये दो शर्तें बताई गई है। तीसरा ऑप्शन में उपयुक्त दोनों जो शर्तें हैं वो सत्य हैं। चौथा ऑप्शन, उपयुक्त दोनों जो कथन है वो क्या है सर, गलत है। तो इसका जो सही आंसर क्या रहेगा कि जो रियासती विभाग ने जो घोषणा की थी वो आपकी ए नंबर ऑप्शन की घोषणा भी की थी और बी नंबर की ऑप्शन भी, भी की थी। इसका मतलब ये दोनों कथन सत्य है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अच्छा भाई, ये कह दिया कि राजस्थान में टोटल उन्नीस रियासतें थी, तीन ठिकाने थे और एक केंद्र शासित प्रदेश थे। इनको ये कह दिया कि आप अपना अगर स्वतंत्र अस्तित्व रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, लेकिन शर्त क्या थी, उस रियासत की जनसंख्या कितनी होनी चाहिए, दस लाख होनी चाहिए। उस रियासत की जो वार्षिक जो आय है वो कितनी होनी चाहिए, एक करोड़ होनी चाहिए। तो इस प्रकार से कहें कि उस समय राजस्थान की जो उन्नीस रियासतें, तीन ठिकाने और एक केंद्र शासित प्रदेश में से मात्र चार रियासत ही इस प्रकार की शर्तों को फॉलो करती थी। ठीक है, तो अगर वो चाहते तो वो अपना अलग से स्वतंत्र अस्तित्व रख सकते थे। तो चार रियासतें कौन कौन सी थी, तो चार रियासत थी सर जोधपुर, जयपुर, जयपुर, जोधपुर। ठीक है, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और एक आपकी थी मेवाड़। जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, मेवाड़ मतलब उदयपुर कहते हैं। तो ये जो चार रियासतें थी ये अपना क्या रख सकती थी, अलग से स्वतंत्र अस्तित्व रख सकती थी। बाकी जो रियासतें थी वो इस प्रकार की कंडीशन फॉलो नहीं कर रही थी। तो इस प्रश्न का जो आपका सही आंसर है वो क्या रह जाएगा सर, इस प्रश्न का सी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है। तो इसके साथ में आपको ये एक्स्ट्रा बातें हैं ये भी याद रखनी कि उस समय जो इस प्रकार की जो शर्तें को फॉलो करने वाली राजस्थान में चार रियासतें थी, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और मेवाड़। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या छह, डूंगरपुर के महारावल लक्ष्मण सिंह ने एक संघ बनाने का प्रयास किया था वहां पर, उस संघ का नाम है बागड़ संघ। निर्माण का प्रयास किया जिसमें से कौन से राज्यों को सम्मिलित होना था वहां पर, लेकिन वो राज्य सम्मिलित नहीं होते हैं तो इस प्रकार का संघ नहीं बनता है। डूंगरपुर, बांसवाड़ा, कुंभलगढ़, उपर्युक्त सभी। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर रहेगा आपका वो रहेगा उपर्युक्त सभी, यानी इसमें डूंगरपुर भी था, बांसवाड़ा भी था, कुंभलगढ़ भी था और एक जो राज्य था जिसका नाम था प्रतापगढ़। तो ये राज्य को सम्मिलित करके चार राज्य को और एक नया संघ बनाने का प्रयास कर रहे थे, बांगड़ संघ। ठीक है, ऊपर बिंदी लग जाए तो ये अपना पाली वाला बांगड़ क्षेत्र आ जाता है, और वागड़ या बागड़ कह दे तो ये संघ आपके डूंगरपुर के महाराव लक्ष्मण सिंह जी ने इस प्रकार के संघ बनाने का क्या किया था, प्रयास किया था। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या है, डी ऑप्शन है, वो बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात, प्रथम चरण में कौन कौन सी रियासतें मिलाई गई थी? जो पहला चरण बना था उस चरण में कौन कौन सी जो रियासतें हैं वो मिलाई गई थी? अलवर, भरतपुर, धौलपुर, कोटा, अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर, प्रतापगढ़, शाहपुरा, टोंक, बूंदी, अलवर, जयपुर, भरतपुर, करौली। ठीक है जी, तो प्रथम चरण में चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन जो सही है जो रियासतें मिलाई गई थी? तो आप कहेंगे सर हम एक ट्रिक के द्वारा याद करते हैं कि सर प्रथम चरण में एबीसीडी वाली रियासतें मिलाई जाती हैं और एक जो आपका ठिकाना मिलाया जाता है। एबीसीडी से अगर हम याद करेंगे तो किस प्रकार से करेंगे? ए से आपकी अलवर रियासत, बी से आपकी भरतपुर रियासत, सी से आपकी करौली रियासत और डी से धौलपुर रियासत, डी से धौलपुर रियासत। ठिकाना कौन सा था? नीमराणा, जो आपका कहां पड़ता है सर? अलवर में पड़ता है। तो इस ठिकाने को मिलाया गया। तो रियासतें कितनी थी? चार थी। तो कौन से ऑप्शन में सही मैच कर रहा है कि सर आपका ऑप्शन नंबर बी है अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर। तो ये इस प्रश्न का क्या है, सही आंसर है। तो प्रथम चरण की बात आ गई, तो प्रथम चरण का नाम क्या था? प्रथम चरण का नाम था मत्स्य संघ। प्रथम चरण का नाम मत्स्य संघ। इसका नामकरण किस व्यक्ति ने दिया था? के एम मुंशी ने दिया था। के एम मुंशी का मतलब कन्हैयालाल माणिक्यलाल मुंशी ने दिया था। प्रथम चरण का जो गठन है वो कब होता है? 18 मार्च 1948 ईस्वी में होता है। ठीक है जी, तो ये इतनी सारी बातें हैं आपको याद रखनी। एकमात्र ये प्रथम चरण ऐसा है जहां पर क्या है कि सर राजधानी कहीं और जगह हो रही है, उद्घाटन कहीं और जगह हो रहा है। बाकी जो सभी जो चरण है जहां पर उद्घाटन वहीं पर राजधानी हो रही है। अगर हम बात करें कि इस चरण का जो उद्घाटन है वो किस जगह पर हो रहा है, तो उद्घाटन आपके भरतपुर के किले में हो रहा है। भरतपुर के किले में उद्घाटन हो रहा है। और राजधानी कहां बनाई जाती है?
राजधानी अलवर को बनाई जाती है, ठीक है। तो उद्घाटन आपका भरतपुर के किले में क्यों होता है कि अलवर में क्यों नहीं हुआ? तो उस समय हम कह सकते हैं कि सर अलवर के महाराजा थे एक तेज सिंह जी थे, वहाँ के प्रधानमंत्री कह सकते हैं। तो अलवर का एक व्यक्ति था तेज सिंह जी के नाम से संबंधित था, और उस समय महात्मा गांधी के हत्याकांड भी होता है, ठीक है। तो उसमें कहते हैं कि कहीं ना कहीं तेज सिंह जी का जो हाथ है वो महात्मा गांधी के हत्यारे के रूप में है, या कह कह सकते हैं कि वे उनके सहयोगी थे हत्यारे के। तो ऐसे कह करके वहां पर ये कार्य नहीं किया जाता क्योंकि अलवर वाले उस शासक पर केस भी चल रहा था, ठीक है। तो ये भरतपुर के किले में यहाँ पर उद्घाटन होता है, लोहागढ़ के किले में। राजधानी कौन सी बनाई जाती है? अलवर को बनाई जाती है। बाकी और भी बातें हैं वो अगले हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे। तो अगला प्रश्न आपका है प्रश्न संख्या आठ, मत्स्य संघ का राज प्रमुख किसे बनाया गया? मत्स्य संघ का राज प्रमुख है वो किसे बनाया गया? Option number A Maharaja Udaybhan Singh, option number B Maharaja Madanpal, option number C Maharaja Bahadur Singh, option number C Maharaja Bhim Singh. Maharaja Bhim Singh या फिर आप लिख सकते हैं सर महाराव भीम सिंह, ठीक है जी। तो इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन जो आपका सही है? तो मत्स्य संघ के जो राज प्रमुख है, मत्स्य संघ के जो राज प्रमुख हैं वो किन को बनाए जाते हैं सर? महाराजा उदयभान सिंह जी को बनाए जाते हैं, ठीक है। तो महाराजा उदयभान सिंह जी हैं वो किस रियासत से संबंधित हैं? वो धौलपुर रियासत से संबंधित हैं और इनको मत्स्य संघ का क्या बना दिया जाता है? राज प्रमुख बना दिया जाता है। कई बार हमें पूछ लिया जाता है कि मत्स्य संघ का उप राज प्रमुख किसे बनाया गया? तो उप राज प्रमुख है वो आपके करौली के एक शासक थे जिनका नाम है महाराजा मदन पाल सिंह को यहाँ का क्या बना दिया जाता है सर? मत्स्य संघ का उपराज प्रमुख बना दिया जाता है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या होगा? ए ऑप्शन वो बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, प्रथम चरण की वार्षिक जो आय थी वो कितनी थी? जैसे प्रथम चरण की हम बात करें, अभी मत्स्य संघ की कर रहे हैं, तो मत्स्य संघ की जो वार्षिक आय थी वो कितनी थी? क्योंकि जब अलग से अपना स्वतंत्र अस्तित्व कोई रियासत रख सकती है या फिर कुछ रियासतों को मिला करके रखती है, तो कम से कम उसकी वार्षिक आय कितनी होनी चाहिए? एक करोड़। जनसंख्या कितनी होनी चाहिए? दस लाख। ये था आपके रियासती विभाग की जो घोषणा के अनुसार फॉलो करने वाली होनी चाहिए। जब फॉलो कर रही है तभी तो इन्होंने क्या बनाई है सर? प्रथम चरण में एक जो नया संघ बनाया था आपका क्या है? मत्स्य संघ था। तो चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा ऑप्शन जो आपका सही है? लगभग एक सौ चौरासी लाख, दूसरा ऑप्शन दो करोड़, तीसरा ऑप्शन तीन करोड़ सोलह लाख, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका है option number A. Option number A ये कहता है कि सर मत्स्य संघ की जो वार्षिक आय है वो दो लाख से कम थी, दो लाख से कम थी तो दो लाख से कम का ऑप्शन की बात करें या फैक्ट डाटा पूछे जाए तो लगभग एक सौ चौरासी लाख यानी एक करोड़ चौरासी लाख जो वार्षिक आय किसकी थी? मत्स्य संघ की थी। अच्छा, अगर आपको पूछे कि दो करोड़ क्या है सर, तो दो करोड़ आपके दूसरे चरण की वार्षिक आय है।
दूसरा जो चरण रहेगा आपका, जिसे आप कहेंगे सर राजस्थान संघ कहेंगे। राजस्थान संघ की जो वार्षिक आय है वो आपकी कितनी होगी? दो करोड़ होगी। तो फिर तीन करोड़ सोलह लाख ये क्या है? ये आपके तीसरे चरण की वार्षिक आय है, तीसरे चरण की वार्षिक आय है। तो तीसरे चरण का नाम क्या रहेगा? तीसरे चरण का नाम रहेगा संयुक्त राजस्थान रहेगा, संयुक्त राजस्थान रहेगा। तो एक साथ एक ही प्रश्न में हम दो से तीन प्रश्नों को लेते हुए चल रहे हैं, जिससे क्या है कि आपके राजस्थान के एकीकरण के जितने भी प्रश्न बन रहे हैं वो सारे कवर हो जाएंगे। ठीक है जी, आप राजस्थान के प्रतियोगी परीक्षा का कोई सा भी एग्जाम देंगे जिनमें ये टॉपिक रहेंगे, जब पेपर देख करके आएंगे तो आपको लगेगा कि ये जो क्लास आपने ली है बहुत ही सुखदपूर्ण क्लास रही है, क्योंकि ये आपको परिणाम देगी। ठीक है जी, तो इस क्लास को आप जो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने यार दोस्त मित्रों को जो इन इस प्रकार के वीडियो से लाभान्वित होना चाहते हैं उन्हें भी आप शेयर कर सकते हैं। राजस्थान के इतिहास के बारे में रोचक जानकारी रखना चाहते हैं उन्हें भी आप इस प्रकार के वीडियो को शेयर कर सकते हैं। चलिए जी, तो इस प्रश्न का आपका आंसर नौवे का ए है। अगला प्रश्न आपका है दसवां, द्वितीय चरण की राजधानी कौन सी थी? अच्छा, द्वितीय चरण की राजधानी कौन सी थी? तो द्वितीय चरण का नाम क्या था? कि द्वितीय चरण का नाम था राजस्थान संघ, या फिर इसको हम कह सकते हैं सर पूर्वी राजस्थान भी कह सकते हैं, पूर्वी राजस्थान कह सकते हैं। ठीक है, तो द्वितीय चरण की राजधानी यहां पूछी जा रही है। पहले चरण की राजधानी अभी हमने पढ़ी अलवर थी, तो दूसरे की कौन सी होगी सर? दूसरे चरण की जो राजधानी है वो आपकी कोटा होगी। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या है? बी ऑप्शन है। इसके साथ में हम और प्रश्नों को देख लेते हैं कि सर प्रथम चरण की जो राजधानी है वो आपकी कौन सी हो रही है? अलवर। द्वितीय चरण की राजधानी कौन सी हो रही है? कोटा। तीसरे चरण की राजधानी कौन होगी? उदयपुर। और चौथे चरण की राजधानी कौन सी होगी? जयपुर होगी। तो इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं कि चार चरण तक राजधानी बनती है, उसके बाद में सदा के लिए राजधानी कौन सी हो जाती है? जयपुर हो जाती है। तो पहले की अलवर, दूसरे की कोटा, तीसरे की उदयपुर और चौथे चरण की राजधानी कौन सी है आपकी? जयपुर है। ठीक है जी। द्वितीय चरण की अगर हम बात करें कि सर राजस्थान संघ में कितनी रियासतें मिलाई गई? नौ रियासतें मिलाई गई। कितने ठिकाने मिलाए गए थे सर? एक ठिकाना मिलाया गया था। ठिकाना वो जो एक था वो आपका कौन सा था? कुशलगढ़ था। कुशलगढ़ कहाँ पड़ता है? बांसवाड़ा में पड़ता है। ठीक है जी। तो नौ रियासतें कौन कौन सी थी? तो उसका नाम आप याद कर सकते हैं, प्रतापगढ़, शाहपुरा, बांसवाड़ा, बूंदी, झालावाड़, डूंगरपुर, कोटा, किशनगढ़, टोंक। ठीक है जी, तीन दो पांच, पांच और चार कितने हो गए, नौ रियासतें ये थी और ये एक आपका ठिकाना था। ये आपके द्वितीय चरण में मिलाया जाता है। अच्छा, द्वितीय चरण की अगर हम बात करें डेट की, नामकरण की बात करें तो डेट कौन सी होगी? प्रथम चरण की अभी हमने बात की सर, 18 मार्च 1948 को आपका कौन सा चरण बनता है? प्रथम चरण बनता है, यानी फर्स्ट चरण बनता है। इसमें अगर हम सात जोड़ेंगे तो 18 और सात कितने हो गए सर? 25 हो गए। तो 25 मार्च 1948 को आपका जो द्वितीय चरण रहेगा, द्वितीय चरण कौन सा है? राजस्थान संघ रहेगा। इसका नामकरण राजस्थान संघ बन जाता है और इसका जो उद्घाटन है वो कब होता है? 25 मार्च 1948 को होता है। ठीक है जी, तो इनका वो जो उद्घाटन है वो कहाँ कहाँ पर हो रहा है? कोटा में हो रहा है। राजधानी कहाँ पर बन रही है? कोटा ही राजधानी बन रही है। तो अगला जो आपका प्रश्न रहेगा, प्रश्न संख्या ग्यारह, द्वितीय चरण का प्रधानमंत्री कौन था? ठीक है जी, तो द्वितीय चरण के प्रधानमंत्री के पूछा जा रहा है, तो हम चारों चरण के जो प्रधानमंत्री हैं उनको हम एक साथ देखेंगे। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या रहेगा? शोभाराम कुमावत, माणिक्यलाल वर्मा, गोकुललाल असावा, हीरालाल शास्त्री। चार ऑप्शन है आपके सामने, आप आंसर क्या लिखेंगे? कमेंट में लिखेंगे। इस प्रकार के प्रश्न हर हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं कि सर कौन से चरण का राज प्रमुख कौन था, उद्घाटनकर्ता कौन था, उपराज प्रमुख कौन था, प्रधानमंत्री कौन थे, उद्घाटन कहाँ किया गया था, राजधानी कहाँ बनाई गई थी, किस चरण का नाम क्या है। ठीक है, तो उद्घाटन जब हुआ तो उस चरण की जो डेट है उद्घाटन की वो कब हुई थी। तो इस प्रकार के प्रश्न राजस्थान की प्रतियोगी परीक्षा में जरूर पूछे जाते हैं। तो विद्यार्थियों आपको याद रखना है इस प्रकार के प्रश्नों को। अब हम बात कर रहे हैं सर प्रधानमंत्री द्वितीय चरण के समय में कौन था। ठीक है, तो द्वितीय चरण की बात करें तो गोकुल लाल जो आपके असावा थे वो द्वितीय चरण के क्या थे सर? प्रधानमंत्री थे। तो प्रथम चरण के प्रधानमंत्री कौन थे? तो प्रथम चरण के प्रधानमंत्री शोभाराम कुमावत थे। द्वितीय चरण के गोकुललाल असावा। ठीक है, तृतीय चरण के प्रधानमंत्री माणिक्य लाल वर्मा थे और चतुर्थ चरण के प्रधानमंत्री कौन होते हैं? हीरालाल शास्त्री होते हैं। ठीक है जी, अब इसको आप याद करना है ट्रिकी से, तो इनके जो पीछे की जो कास्ट लिखी गई है उस कास्ट से भी आप याद कर सकते हैं कि सर प्रथम चरण की कास्ट का पीछे का नाम क्या है सर? कुमावत है। ठीक है, द्वितीय चरण में क्या आ रहा है? असावा आ रहा है। तृतीय चरण में क्या आ रहा है? वर्मा आ रहा है। और चतुर्थ चरण में क्या आ रहा है? शास्त्री आ रहा है। तो आप इस प्रकार से भी याद कर सकते हैं कि सर कुमावत, असावा, वर्मा, शास्त्री, ये आपके प्रधानमंत्री की ट्रिक हो गई। चार चरण तक प्रधानमंत्री, इसके बाद में प्रधानमंत्री कौन रहते हैं? हीरालाल शास्त्री शास्त्री। ठीक है जी, तो या इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण और चतुर्थ चरण के ये प्रधानमंत्री यह रहते हैं। अगला प्रश्न आपका रहेगा प्रश्न संख्या बारहवां, द्वितीय चरण के राज प्रमुख किसे बना दिए जाते हैं? द्वितीय चरण के राज प्रमुख हैं वो आपके कौन है?
ऑप्शन नंबर एक उदयभान सिंह, ऑप्शन नंबर दो महाराव भीम सिंह, ऑप्शन नंबर तीन महाराणा भोपाल सिंह, ऑप्शन नंबर चार महाराजा सवाई मान सिंह। तो इसका जो प्रश्न का जो सही आंसर रहेगा आपका द्वितीय चरण के जो राज प्रमुख रहेंगे महाराव भीम सिंह जी रहेंगे द्वितीय चरण के राज प्रमुख। तो चलिए तो चारों चरण के राज प्रमुख को एक साथ देख लेते हैं। तो पहले चरण के राज प्रमुख कौन हो रहे हैं? तो पहले चरण के राज प्रमुख उदयभान सिंह जी कहाँ के हैं? धौलपुर के हैं। महाराव भीम सिंह जी ये कहाँ के हैं? सर ये कोटा के हैं। ठीक है। तृतीय चरण के जो राज प्रमुख हैं वो आपके कौन है? महाराणा भूपाल सिंह जी हैं, ये आपके उदयपुर से, मेवाड़ से। चौथे चरण के राज प्रमुख कौन है? महाराजा सवाई मान सिंह, जयपुर से संबंधित। ठीक है, तो ये चार चरण के जो राज प्रमुख हैं इसको हमने एक साथ देख लिया। इसको आप इस प्रकार से भी याद कर सकते हैं। देखो बंदा कहाँ का है? धौलपुर का राज प्रमुख है पहले चरण का। दूसरे चरण का राज प्रमुख कोटा का महाराव भीम सिंह। तीसरे चरण का राज प्रमुख मेवाड़ के उदयपुर के महाराणा भोपाल सिंह। चौथे चरण के राज प्रमुख महाराजा सवाई मान सिंह, ये आपके जयपुर से हैं। तो इस प्रकार से राज प्रमुख भी आपको याद हो जाएंगे। अगला प्रश्न आपका रहेगा प्रश्न संख्या तेरह। इससे पहले कहते हैं कि इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या है सर? बी आंसर है बारहवें का। तेरहवां प्रश्न देखेंगे, द्वितीय चरण के उपराज प्रमुख कौन है? अब आप क्या करेंगे सर, उपराज प्रमुखों को भी एक साथ पढ़ लेंगे कि सर प्रत्येक चरण के उपराज प्रमुख भी हुए होंगे, जब राज प्रमुख हुए तो उपराज प्रमुख भी हुए हैं। ठीक है, तो बताइए द्वितीय चरण के उपराज प्रमुख कौन थे? गणेशपाल करौली का, भीम सिंह कोटा का, बहादुर सिंह बूंदी का, या फिर भीम सिंह कोटा का। यहाँ हमने भीम सिंह भीम सिंह जो ऑप्शन है बी और डी दो इसलिए लिखे हैं क्योंकि ये आपको अब समझ में आ जाएगा जब हम समझाएंगे कि तो भीम सिंह जी व्यक्ति हैं वो दो प्रकार दो बार क्या रहते हैं सर, उपराज प्रमुख रहते हैं। ठीक है, इसको भी बताएंगे। हाँ जी, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर क्या रहेगा, उपराज प्रमुख की बात चल रही है, द्वितीय चरण की चल रही है, तो option number C Bahadur Singh ji Bundi वाले द्वितीय चरण के क्या रहते हैं, उपराज प्रमुख। द्वितीय चरण के राज प्रमुख कौन रहते हैं, महाराव भीम सिंह रहते हैं कोटा वाले। ठीक है, अगर हमें बात करें कि सर प्रथम चरण के उपराज प्रमुख कौन है, तो प्रथम चरण के उपराज प्रमुख गणेश पाल है करौली वाले। द्वितीय चरण के उपराज प्रमुख कौन है, बहादुर सिंह बूंदी वाले। तृतीय चरण की बात आ रही है तो तृतीय चरण के उपराज प्रमुख कौन है, महाराव भीम सिंह कोटा वाले। और चतुर्थ चरण के भी उपराज प्रमुख कौन रहेंगे, महाराव भीम सिंह कोटा वाले ही रहेंगे। तो तीसरे और चौथे चरण के उपराज प्रमुख कौन है, महाराव भीम सिंह। जो दूसरे चरण के क्या थे, राज प्रमुख थे, वो अगले तीसरे और चौथे चरण के क्या रह जाएंगे, उपराज प्रमुख रह जाएंगे। तो इस प्रश्न का जो आपका तेरहवें का सही आंसर क्या है, सी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या चौदह, कुशलगढ़ ठिकाना किस चरण में मिलाया गया? कुशलगढ़ जो ठिकाना है आपका वो किस चरण में मिलाया गया था, ये आपको पूछा जा रहा है। प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। तो प्रथम चरण में जो एक ठिकाना मिलता है वो आपका होता है नीमराणा।
ठीक है, तो द्वितीय चरण में कौन सा ठिकाना मिलाया जाता है सर? कुशलगढ़ जो ठिकाना है वो आपका द्वितीय चरण में मिलाया जाता है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या रह जाएगा सर? बी ऑप्शन सही है। तो टोटल तीन ठिकाने थे, तो एक जो आपका ठिकाना है लावा वाला वो कौन से चरण में मिलाया जा रहा है सर? चतुर्थ जो चरण है उस चरण में लावा ठिकाना को मिलाया जा रहा है। ठीक है, इससे पहले एक केंद्र सरकार का एक आदेश आता है, वो आदेश आपका आता है 19 जुलाई 1948 को। 19 जुलाई 1948 ईस्वी को केंद्र सरकार के एक आदेश के अनुसार लावा को किस में मिला दिया जाता है? जयपुर में मिला दिया जाता है। लावा को किस में मिला दिया? जयपुर में मिला दिया जाता है। जब जयपुर रियासत राजस्थान के एकीकरण में कौन से चरण में मिलाई जाती है? चतुर्थ चरण में मिलाई जाती है, तब चौथे चरण में लावा ठिकाना ऑटोमेटिक चौथे चरण में मिल जाता है। तो इसलिए ज्यादातर जो इतिहासकार हैं वो लावा को कौन से चरण में मिलाया जाता है? चतुर्थ चरण का लिखते हैं, और सही आंसर भी क्या है इसका? चतुर्थ चरण ही रहे। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या रहेगा? बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला प्रश्न है, प्रथम चरण के उद्घाटनकर्ता कौन थे? अच्छा, उद्घाटनकर्ता से संबंधित प्रश्न भी आपको एग्जाम में पूछा जाता है। तो उद्घाटनकर्ता, चारों उद्घाटनकर्ता को हम एक साथ देख लेंगे अभी कभी। तो प्रथम चरण के कौन थे? एन वी गाडगिल, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल या माणिक्यलाल वर्मा। तो प्रथम चरण के जो उद्घाटनकर्ता वो कौन थे? एन वी गाडगिल थे, नरहरि विष्णु गाडगिल थे, क्योंकि ये उस समय आ, सरकार के केंद्रीय मंत्री थे, तो केंद्रीय मंत्री को उद्घाटन के लिए बुलाया जाता है। ठीक है, मान सम्मान दिया गया। तो पहले चरण के उद्घाटनकर्ता नरहरि विष्णु गाडगिल और दूसरे चरण के भी उद्घाटनकर्ता कौन है? नरहरि विष्णु गाडगिल ही है। ठीक है, तो तीसरे चरण के उद्घाटनकर्ता कौन आएंगे? तो तीसरे चरण के जो उद्घाटनकर्ता है पंडित जवाहरलाल नेहरू, और चौथे चरण के उद्घाटनकर्ता है सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है जी, तो इनको भी आप पीछे के कोड वर्ड से याद कर सकते हैं सर। गाडगिल पहले चरण के, दूसरे चरण के भी गाडगिल, तो गाडगिल गाडगिल हो गया। ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू, नेहरू को हम क्या कहते हैं सर? चाचा कहते हैं। ठीक है, तो चाचा सरदार वल्लभ भाई पटेल, तो इसको पटेल, तो इस ट्रिक से ऐसे भी बना सकते हैं आप, गाडगिल गाडगिल चाचा पटेल बना करके भी याद कर सकते हैं कि ये उद्घाटन करता थे। ठीक है, तो अच्छा, उद्घाटन की बात चल रही है तो पहले चरण का उद्घाटन कहाँ हो रहा है? भरतपुर में हो रहा है। दूसरे चरण का उद्घाटन कहाँ हो रहा है? कोटा में हो रहा है। तीसरे चरण का उद्घाटन कहाँ हो रहा है? उदयपुर में हो रहा है। और चौथे चरण का उद्घाटन कहाँ हो रहा है? जयपुर में हो रहा है। तो इस इस प्रश्न से आपको एक बात और नई चीज सीखने को मिलेगी कि एकमात्र ऐसा चरण है पहला चरण जहां पर उद्घाटन कहीं और हो रहा है, राजधानी कहीं और हो रही है। बाकी जगह में आप देखेंगे जहां उद्घाटन वही राजधानी बन रही है। दूसरे चरण का उद्घाटन कोटा, राजधानी भी कोटा। तीसरे चरण का उद्घाटन उदयपुर, राजधानी भी उदयपुर। चौथे चरण का उद्घाटन जयपुर, तो राजधानी भी जयपुर बनाई जा रही है। ठीक है जी, अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, और इस प्रश्न का जो आपका सही आंसर क्या रहेगा कि सर प्रथम चरण के उद्घाटनकर्ता कौन है? नरहरि विष्णु गाडगिल, यानी ए ऑप्शन आपका इस प्रश्न का आंसर सही रहेगा। प्रश्न संख्या 16, किसने कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं? ये बात किसने कही थी? जब राजस्थान की जो रियासतें थी उनको विलय किया जा रहा था तो उस समय एक रियासती विभाग का गठन किया गया। सरदार वल्लभ भाई पटेल और वीपी मेनन के द्वारा इस जो रियासतें थी उन सबको एक किया जा रहा था, ठीक है। तो उस समय ये बात किसने कही थी? जब रियासत को मिलाने मिला रहा था उस समय एक लिखा था या फिर कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं, ऐसा मुझे महसूस हो रहा है। जब वहां पर साइन किए थे वो शासक कौन था? बहादुर सिंह जी थे, महारावल चंद्रवीर सिंह जी थे, महाराणा भोपाल सिंह जी थे, या फिर हीरालाल शास्त्री जी थे। तो इस प्रश्न का जो आपका सही आंसर रहेगा बी ऑप्शन वो सही है, महारावल चंद्रवीर सिंह जी थे। ये कहाँ के शासक थे? तो ये आपके बांसवाड़ा के शासक थे, ठीक है, बांसवाड़ा के शासक थे। तो इन्होंने ये बात कही थी कि मुझे आज ऐसा महसूस हो रहा है जैसे मैं अपने मृत्यु प्रमाण पत्र पर साइन कर रहा हूं या फिर डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं। जब राजस्थान में एकीकरण में अपनी जो रियासत को विलय कर रहे थे उस समय कर रहे थे, ठीक है। तो ये भी बात आपको याद रखनी। एक इसमें धारा से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है, तो एक तो होता है भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947, उसकी धारा 8 के तहत, ठीक है, जितनी भी जो रियासतें थी भारत में, राजस्थान में, ठीक है, उन सभी रियासतों को ये एक अधिकार दे दिया गया कि अगर ये रियासतें थी इन पे पहले किसका अधिकार था कि सर ब्रिटिश सरकार का था, तो इन पे जो अंग्रेजों का जो अधिकार था, ब्रिटिश सरकार का जो अधिकार था, उसको समाप्त कर दिया जाता है, यानी ब्रिटिश जो प्रभुसत्ता इनके ऊपर थी उनको समाप्त कर दी जाती है। फिर इनको रियासती विभाग द्वारा ऑफर दिया गया कि अगर आप चाहो तो अपना स्वतंत्र अपना अपना अस्तित्व रख सकते हैं, या फिर आप इन दो शर्तों को फॉलो करते हैं तो आप अपना स्वतंत्र अस्तित्व रख सकते हैं, नहीं तो फिर आपको क्या करना होगा, राजस्थान के एकीकरण में मिलना होगा। तब ये राजस्थान के एकीकरण में मिलते हैं, तब ये इस प्रकार की अपने दर्द भरी जो बात है वो कहते हैं आपके महारावल चंद्रवीर सिंह जी। अगला प्रश्न है, तृतीय चरण का नाम क्या था? तृतीय चरण का जो नाम है वो आपका क्या है ये पूछा गया। मत्स्य संघ, संयुक्त राजस्थान, राजस्थान संघ, वृद्ध राजस्थान, ठीक है जी। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर है वो आपका क्या होगा? तो इस प्रश्न का जो सही आंसर है वो आपका है बी ऑप्शन है, वो बिल्कुल सही है, यानी बी ऑप्शन इज राइट, ठीक है। यानी तृतीय चरण का जो नाम है वो संयुक्त राजस्थान पड़ता है। हम बात करेंगे सर प्रथम चरण का नाम क्या था, तो प्रथम चरण का नाम था मत्स्य संघ। द्वितीय चरण का नाम क्या था? राजस्थान संघ या पूर्वी राजस्थान कह सकते हैं। तृतीय चरण का नाम क्या था? संयुक्त राजस्थान था। चतुर्थ चरण का नाम क्या था? वृद्ध राजस्थान था। पंचम चरण का नाम क्या था? संयुक्त वृद्ध राजस्थान था।
संयुक्त वृद्ध राजस्थान। और छठे चरण का नाम क्या पड़ जाता है? राजस्थान पड़ जाता है। और सातवें चरण का नाम क्या है? वर्तमान राजस्थान कह सकते हैं, वर्तमान राजस्थान या फिर आधुनिक राजस्थान कह सकते हैं, जो हम पढ़ रहे हैं आधुनिक राजस्थान। ठीक है, तो ये इस प्रकार से कई बार एकीकरण के चरण का नाम भी पूछा जा सकता है आपको, तो आपको याद रखना होगा। इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका है बी ऑप्शन। प्रश्न संख्या 18, चतुर्थ चरण का उद्घाटन कब किया गया? चौथा जो चरण था चतुर्थ चरण, उसका जो उद्घाटन पूछा गया है कि ये कब किया गया था? 18 मार्च 1948 को, 18 अप्रैल 1948 को, 25 मार्च 1948 को, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। तो चतुर्थ चरण का जो उद्घाटन है वो कब किया जाता है सर? 30 मार्च 1948 को किया जाता है, सॉरी 30 मार्च उन्नीस सौ उनपचास ईस्वी को किया जाता है। ठीक है, तो इसी दिन उद्घाटन किया जाता है। और चतुर्थ चरण का जो आपका नाम क्या पड़ जाता है, वो आपका नाम पड़ रहा है वृद्ध राजस्थान पड़ता है। ठीक है, तो कहते हैं कि सर इस चतुर्थ चरण की बात करें, यहां तक आते आते राजस्थान का लगभग जो एकीकरण है वो कंप्लीट हो जाता है, यानी राजस्थान का वास्तविक एकीकरण यहाँ पर समाप्त हो जाता है। कुछ छोटी छोटी रियासतें हैं वो बची रहती हैं, लगभग राजस्थान का जो भूभाग है, भौगोलिक क्षेत्र घेरने वाला जो एरिया है वो यहाँ तक कंप्लीट हो जाता है। इसीलिए इस 30 मार्च को राजस्थान दिवस कहते हैं। राजस्थान दिवस कब कहते हैं सर? 30 मार्च को कहते हैं। अच्छा, फिर आप कहेंगे सर 1 नवंबर क्या है? 1 नवंबर को हमारा जो एकीकरण कंप्लीट होता है 1 नवंबर 1956 को, तो 1 नवंबर को हम राजस्थान का स्थापना दिवस कहते हैं। ठीक है जी, ये दो परीक्षा में डेट से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं कि राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? 30 मार्च को। राजस्थान का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो 1 नवंबर को राजस्थान का स्थापना दिवस मनाया जाता है। अच्छा, चतुर्थ चरण में चार बड़ी बड़ी रियासतें मिलाई जाती हैं। चार जो बड़ी बड़ी रियासतें कौन सी थी? जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर। ठीक है, और एक जो आपका ठिकाना था, जब जयपुर मिल गया तो लावा ऑटोमेटिक मिल गया, क्योंकि लावा को उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ जो अड़तालीस को आपको जो लावा है वो कहाँ मिला दिया गया था? जयपुर में मिला दिया था केंद्र सरकार के आदेश के अनुसार। तो यहाँ पर लावा ठिकाना ऑटोमेटिक मिल जाता है। ठीक है जी, तो इस प्रश्न का आपका जो सही आंसर क्या रहेगा? डी ऑप्शन है, वो बिल्कुल सही है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि सर बाकी चरणों के उद्घाटन की भी बात कर लें, तो पहले चरण का जो उद्घाटन है वो कब होता है सर? पहले चरण का उद्घाटन 18 मार्च 1948 को होता है। ठीक है, तो द्वितीय चरण का उद्घाटन 25 मार्च 1948 को होता है। तो तृतीय चरण का उद्घाटन 18 अप्रैल 1948 को होता है। तो हमें इतना याद रखना है कि जो प्रथम जो तीन चरण है उसका उद्घाटन है वो उन्नीस में होता है। ठीक है, अगले जो दो चरण है उसका उद्घाटन है वो उन्नीस सौ उनचास में होगा। तो चतुर्थ चरण का उद्घाटन है वो आपका हो जाता है 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को, और पंचम चरण का जो उद्घाटन है वो 15 मई उन्नीस सौ उनचास को हो जाता है, 15 मई उन्नीस सौ उनचास को। और छठे चरण का उद्घाटन है 26 जनवरी के दिन होता है, 26 जनवरी 1950 को। और सातवें चरण की बात हो रही है तो सातवां चरण जिस दिन अपना आधुनिक राजस्थान, वर्तमान राजस्थान कहते हैं, वो आपका कब बनता है, 1 नवंबर 1956 को बनता है। तो ये सात जो चरण थे उनके नाम याद रखने चाहिए और उनके जो उद्घाटन की जो तिथि है वो भी हमें क्या रखनी है भाई, याद रखनी है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या है, डी ऑप्शन है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, प्रश्न संख्या 19। चतुर्थ चरण में कौन कौन सी रियासतों को मिलाया गया था? ठीक है जी, चतुर्थ चरण में कौन कौन सी रियासतों को मिलाया गया था वो आपको बताना है। चार ऑप्शन है, पहला ऑप्शन जयपुर, दूसरा अलवर, तीसरा भरतपुर, चौथा करौली। तो चतुर्थ चरण में इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही बैठ रहा है सर? जयपुर रियासत को मिलाया गया था। जयपुर के अलावा जोधपुर को, जैसलमेर को, बीकानेर को और जयपुर को। तो ये चार रियासतें चतुर्थ चरण में मिलाई गई थी। तो इस प्रश्न का जो आपका सही आंसर रहेगा वो आपका ए ऑप्शन है। बीसवां प्रश्न, राजस्थान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो राजस्थान दिवस आपका 30 मार्च को मनाया जाता है। सी ऑप्शन बीसवें का सही है। अगला प्रश्न है, चतुर्थ चरण से संबंधित असंगत है उसके बारे में बात कर रहा है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से जो कौन सा ऑप्शन है वो गलत है वो आपको बताना है। राजधानी जयपुर, शिक्षा विभाग बीकानेर, वन विभाग कोटा, खनिज विभाग भरतपुर। ठीक है, इसके अलावा कमेंट में आपको एक ये भी बात लिखनी है कि सर जो ये विभाग का अलग-अलग रियासत का गठन करके दिया गया था तो उस समय कौन सी एक समिति बनती है, उस समिति का जो ऑप्शन है वो भी आपको अपने ऑप्शन में लिखना है, कमेंट में लिखना है। ठीक है जी, तो वहां पर जो एक बी आर पटेल नाम की जो एक समिति बनती है, उस समिति के जो दो सदस्य होते हैं, एक होता है टी सी पुरी और एक होता है एस पी सिन्हा होते हैं। लेकिन अक्सर बुकों में ये बात लिखी हुई होती है कि वहां पर जो समिति है वो श्री सत्यनारायण राव समिति है। तो अब प्रचलन में राव समिति चल रही है। एक बार आरपीसी ने प्रश्न पूछा तो सत्यनारायण राव समिति को राइट माना है। ठीक है, अगर आपको याद रखना कि ये दोनों ऑप्शन में आ जाए तो आपको बी आर पटेल समिति को सही करना है, और बी आर पटेल अभी तक कहीं ऑप्शन में नहीं आया तो सत्यनारायण राव समिति चल रही है। तो इस समिति की सिफारिश पर कहते हैं कि सर जब राजधानियां वगैरह बना रहे थे तो राजधानी किसको दे दी थी भाई, जयपुर को दे दी थी। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि गलत कथन कौन सा है, असंगत पूछा जा रहा है। तो आपका असंगत कथन है वो खनिज विभाग वाला है, क्योंकि खनिज विभाग किसको दे दिया जाता है, उदयपुर को दे दिया जाता है। ठीक है जी, तो यहाँ पर भरतपुर क्या है सर, भरतपुर को कौन सा विभाग दे दिया जाता है, कृषि विभाग दे दिया जाता है। वन विभाग इसको कोटा को, शिक्षा विभाग बीकानेर को, राजधानी जयपुर को, और हाईकोर्ट की बात करें तो high court किसको दे दिया गया था? जोधपुर को दे दिया गया, ठीक है जी। तो ये इस प्रकार के जो विभाग है वो अलग अलग विभाग सबको दिए जाते हैं, ठीक है जी। तो ये बात आपको याद रखनी है इस प्रश्न में कि ये आपके विभाग राजधानी जयपुर को, शिक्षा विभाग बीकानेर को, वन विभाग कोटा को, खनिज विभाग उदयपुर को, भरतपुर को कृषि विभाग और high court किसको? जोधपुर को। तो यहाँ पर कौन सी समिति है सर? बी आर पटेल नाम की एक समिति होती है जिसके सदस्य टी सी पुरी और एस पी सिन्हा, ठीक है। अगर ये ऑप्शन में नहीं आए तो एक आपका और आता है श्री सत्यनारायण राव समिति, सत्यनारायण राव समिति। तो अभी जितनी भी बार इस समिति से संबंधित प्रश्न पूछा तो यही ऑप्शन में दिया गया था सत्यनारायण राव समिति, जबकि रियल में जो समिति है वो कौन सी बनती है? बी आर पटेल समिति बनती है। चलिए अगला प्रश्न बात करेंगे। तो इस प्रश्न में जो असंगत की बात हो रही है वो आपका कौन सा ऑप्शन है सर? डी ऑप्शन है, वो बिल्कुल सही है। प्रश्न संख्या 22, अजमेर को कौन से चरण में मिलाया गया था? ठीक है जी, तो अजमेर को आपको कौन से चरण में मिलाया गया था ये आपको पूछा जा रहा है। प्रथम चरण में, छठे चरण में, सातवें चरण में या फिर पांचवें चरण में मिलाया गया था। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका रहेगा सातवां जो चरण है उसमें आपको किसमें मिला, किस दिन को मिलाया गया सर? एक तो अजमेर को मिलाया गया राजस्थान में, सातवें चरण में अजमेर को। छठे चरण की अगर हम बात करें तो छठे चरण में माउंट आबू और देलवाड़ा को छोड़ करके सारी की सारी सिरोही छठे चरण में राजस्थान में आ जाती है। तो फिर बची हुई कौन सी थी? एक तो आपकी माउंट आबू थी। तो सातवें चरण में किसको मिलाया जाता है सर? माउंट आबू को मिलाया जाता है और एक आपके देलवाड़ा को मिलाया जाता है, ठीक है। एक जो एमपी का एक क्षेत्र है सुनील टप्पा, तो सुनील टप्पा जो एमपी मानपुरा मंदसौर का एक जगह है उसको भी किसमें मिला दिया जाता है? राजस्थान में मिला दिया जाता है। तो राजस्थान में ये इतने सारे मिलाए जाते हैं, लेकिन राजस्थान का एक जो सिरोंज क्षेत्र है उसको किसमें मिला दिया जाता है? वो भी सातवें चरण में मिलाया जाता है। तो राजस्थान के सिरोंज क्षेत्र को कहां पर मिला दिया जाता है सर? मध्य प्रदेश में मिला दिया जाता है, ठीक है। ये एमपी वाले क्षेत्र को कहां मिला दिया जाता है? आपके राजस्थान में, इसको आप राजस्थान में मिला देते हैं। तो ये बात याद रखनी, सातवें चरण में मिलाया जाता है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका क्या है? सी ऑप्शन। अच्छा, तो फिर अजमेर आपका क्या बन जाएगा सर? सातवें चरण में जब इसको मिलाया जाता है तो अजमेर राजस्थान का 26वां जिला बन जाएगा 1 नवंबर 1956 को। तेईसवां प्रश्न, राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किस चरण में किया गया था? राज्य पुनर्गठन आयोग का जो गठन है वो किस चरण में किया गया था? ठीक है, तो इस प्रश्न का आंसर आपको लिखना है पांचवा, छठा, सातवां या तीसरा। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर रहेगा सी ऑप्शन, यानी सातवें चरण में। कौन से चरण में? सातवें चरण में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया था। राज्य पुनर्गठन आयोग की जो अध्यक्षता की अगर हम बात करें तो न्यायमूर्ति फैजल अली ने की थी। न्यायमूर्ति फैजल अली ने इसकी क्या की थी सर, अध्यक्षता की थी। और इनके जो दो जो सहयोगी जो सदस्य थे वो आपके थे के एम पणिकर और हृदयनाथ कुंजरू थे। के एम पणिकर और हृदयनाथ कुंजरू इनके क्या थे, सहायक सदस्य थे। तो कौन से आयोग का गठन किया गया, अध्यक्षता किसने की, न्यायमूर्ति फैजल अली ने की थी। के एम पणिकर और हृदयनाथ कुंजरू इनके सहायक सदस्य थे। और चरण कौन सा आपका सातवां, तो इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न, राजस्थान के एकीकरण के सातवें चरण के मुख्यमंत्री। अच्छा, सातवें चरण की कुछ खास विशेषताएं हुई थी। तो सातवें चरण के समय में मुख्यमंत्री कौन था, हीरालाल शास्त्री था, टीकाराम पालीवाल था, जयनारायण व्यास था या मोहनलाल सुखाड़िया था। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर है आपका डी ऑप्शन होगा कि सातवें चरण के समय राजस्थान का जो मुख्यमंत्री है वो कौन बनता है एक नवंबर 1956 को, तो आपके मुख्यमंत्री बनते हैं मोहनलाल सुखाड़िया बनते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक जो पद है उस पद को समाप्त कर दिया जाता है, वो आपकी नेक्स्ट स्लाइड पर क्वेश्चन आएगा सातवें चरण में ही। अच्छा, सातवें संविधान संशोधन के तहत किस पद को समाप्त कर दिया जाता है? ये जी, सातवें संविधान संशोधन के तहत किस पद को समाप्त कर दिया जाता है? तो सातवें संविधान संशोधन है, ये भी आपको याद रखना, 1956 में होता है। ठीक है, तो किस पद को समाप्त कर दिया जाता है? राज्यपाल, राज्य प्रमुख, सचिव, उप मुख्यमंत्री। तो यहाँ पर जो पहले राज प्रमुख और महाराज प्रमुख वगैरह बनते थे, तो राज प्रमुख के पद को सातवें चरण में समाप्त कर दिया जाता है। बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। तो फिर कौन से नए पद को सर्जित कर दिया जाता है? तो राज प्रमुख की जगह राज्यपाल का एक नया पद सर्जित कर दिया जाता है। तो राज्यपाल के पद की बात करें तो वहां पर नए राज्यपाल किसको बना दिए जाते हैं? श्री सरदार गुरुमुख निहाल सिंह जी को बना दिए जाते हैं। तो यहाँ आप क्या लिख देंगे, सरदार गुरुमुख निहाल सिंह को, गुरुमुख निहाल सिंह को सातवें चरण में राज्यपाल बना दिया जाता है। ठीक है, तो ये आप कहेंगे राजस्थान के जो प्रथम राज्यपाल कौन है, तो श्री सरदार गुरुमुख निहाल सिंह जी हैं। ठीक है जी, इस प्रश्न का आंसर आपका पच्चीसवें का बी है। छब्बीसवां प्रश्न, चतुर्थ चरण का महाराज प्रमुख कौन थे? अच्छा, चौथे चरण में महाराज प्रमुख कौन थे? अभी तक हमने राज प्रमुख और उपराज प्रमुख पढ़े थे, राज प्रमुख और उपराज प्रमुख पढ़े थे। ठीक है, फिर एक नया जो पद सर्जित किया जाता है महाराज प्रमुख।
ये कौन से चरण में किया जाता है? ठीक है, तो ये महाराज प्रमुख जो आपके चौथे चरण में नया जो पद है वो सर्जित किया जाता है। ठीक है जी, तो ये हम बात करेंगे तीसरे जो चरण था उस चरण के राज प्रमुख कौन थे? उसके राज प्रमुख थे मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह जी थे। जब चौथा चरण गठन किया गया था उसमें जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर और बीकानेर बड़ी बड़ी रियासतों को मिलाया गया था। तो उस समय कहते हैं कि यहाँ का राज प्रमुख किसको घोषित कर दिया जाता है? महाराजा मान सिंह को घोषित कर दिया जाता है। तब वहां कहते हैं कि उदयपुर के जो महाराजा थे, महाराणा थे भूपाल सिंह जी, वो नाराज हो जाते हैं। वो ये कहते हैं कि भाई राज प्रमुख का पद है तो वो तो मैं रखूंगा। तो यहाँ पर कहते हैं कि सर रियासती विभाग वाले लोगों ने कहा कि चलो ठीक है आपको करते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा खुश करने के लिए मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह जी को कह दिया हम आपको खाली राज प्रमुख ही नहीं बना रहे, महाराज प्रमुख बना रहे हैं। राज प्रमुख के ऊपर एक नई और पोस्ट सर्जित कर दी। ठीक है, तो एक महाराज प्रमुख का पद सर्जित करके किनको बना दिया जाता है? मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह जी को बना दिया जाता है। तो इस प्रश्न का जो आपका सही आंसर क्या रहेगा? बी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही रहेगा। तो चतुर्थ चरण के जो महाराज प्रमुख किसके बना दिया जाता है? मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह जी को। बाकी अगर हम बात करें जब राजस्थान की रियासतों को मिलाया जाता था तो उन वहां के जो शासक थे उनको परिविप्रश नाम का एक इस प्रकार की जो राशि मिलती थी, सहयोग राशि कहते हैं कि भाई ये अपने राज्य का विस्तार करने के लिए, धार्मिक खर्च करने के लिए, नीतियों के प्रशासन के लिए इस प्रकार का एक फंड दिया जाता था कि आप हमें हमारे साथ जुड़ जाइए एकीकरण में, हम आपको सालाना इतना देंगे। तो सालाना बाकी जो रियासत थी उनको 10 लाख रुपए प्रिवी पर्स के रूप में दिए जाते थे। लेकिन जब मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह जी थे, ये जब तीसरे चरण में मिले तो इनको कितने लाख रुपए दिए थे सर? 20 लाख रुपए प्रिवी पर्स दिए थे। इनको मान सम्मान के साथ में बहुत ज्यादा नोहरा काटने के बाद में ये राजस्थान में मिलते हैं। ठीक है, क्योंकि ये अपना खुद का एक यूनियन बनाने में लगे हुए थे। आपको पता है, तो सबसे पहले तीसरा प्रश्न हमने पढ़ा था, राजस्थान के शासक मालवा और गुजरात के शासकों के साथ इन्होंने बहुत ज्यादा सम्मेलन किए थे कि अपनी एक राजस्थान यूनियन अलग से बनाएंगे, अलग से अपनी एक सरकार बनाएंगे, फिर इनको मना लिया जाता है। तो 10 लाख तो वो बाकी जो नॉर्मल जो शासक थे सभी शासकों को दिए जाते वो दिए, बाकी 5 लाख धर्म पर, 5 लाख और अपने प्रशासन पर खर्च करने के लिए, राजपाट में खर्च करके, ऐसे करके 20 लाख रुपए किनको दिए जाते हैं? महाराणा भूपाल सिंह जी को दिए जाते हैं। तो इस प्रश्न का आपका सही आंसर बी ऑप्शन है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 27, राजस्थान के एकीकरण में कुल आ, कितना समय लगा था? जब राजस्थान का एकीकरण बना तो उसको कुल कितना समय लगा था, ये आपके प्रश्न है। पहला ऑप्शन 8 वर्ष 7 माह 15 दिन, 8 वर्ष 9 माह 15 दिन, 8 वर्ष 7 माह 14 दिन, 7 वर्ष 8 माह 14 दिन। तो चार ऑप्शन है। चार ऑप्शन में से जो आपका सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन आपका है सी ऑप्शन है, 8 वर्ष सात माह और चौदह दिन लगे थे। ठीक है जी, तो राजस्थान के एकीकरण को बनने में पूरा समय लगा था। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, प्रथम चरण का उद्घाटन कहां पर किया गया था? तो प्रथम चरण का जो उद्घाटन है वो आपका कहां किया जाता है सर? भरतपुर के लोहागढ़ किले में किया जाता है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर है वो आपका बी ऑप्शन है, बिल्कुल सही है। नौ रियासतें, नौ रियासतें किस चरण में मिलाई गई थी? प्रथम चरण में, द्वितीय चरण में, तृतीय चरण में, चतुर्थ चरण में। तो जो नौ रियासतें थी वो आपके द्वितीय चरण में मिलाई गई थी। तो इस प्रश्न का जो आपका सही आंसर है वो आपका क्या है? बी ऑप्शन है, नौ रियासत और एक ठिकाना जो आपका था कुशलगढ़। तीसवा प्रश्न है, संयुक्त वृद्ध राजस्थान कब बना? अच्छा, जो आपके चरण का नाम लिखा गया है संयुक्त वृद्ध राजस्थान, अच्छा वो कब बना या उसका जो गठन है वो कब हुआ, किस स्थिति को हुआ, ये पूछा गया। फर्स्ट नंबर का जो ऑप्शन है तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास, सेकंड ऑप्शन पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास, सेकंड ऑप्शन पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास, पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास, थर्ड ऑप्शन छब्बीस जनवरी 1950, फोर्थ ऑप्शन है आपका एक नवंबर 1956। तो इसमें से जो सही आंसर क्या है वो आपको बताना है। ठीक है, तो इस प्रश्न का जो आपका सही आंसर रहेगा वो आपका है सर संयुक्त वृद्ध राजस्थान की बात चल रही है तो 15 मई उन्नीस सौ उनचास को संयुक्त वृद्ध राजस्थान बनता है। और खाली वृद्ध राजस्थान पूछता तो 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को हो जाता, राजस्थान पूछता तो 26 जनवरी 1950, वर्तमान राजस्थान तो 1 नवंबर 1956 को। अगला प्रश्न है, निम्न में से आपको असत्य है वो चीज बतानी है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत कौन सी है? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत आपकी जोधपुर है, बिल्कुल सही है। सबसे प्राचीन रियासत कौन सी है? मेवाड़ है, बिल्कुल सही है। सब एकमात्र मुस्लिम रियासत यहाँ अजमेर लिखा है जबकि ये गलत है। एकमात्र जो मुस्लिम रियासत थी वो आपकी कौन सी थी सर? टोंक थी। सबसे नवीन रियासत की बात चले तो झालावाड़ है, ये भी सही है। तो इस प्रश्न में आपको क्या पूछा गया है? असत्य पूछा गया। तो इस प्रश्न का असत्य ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सी नंबर ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि अजमेर की जगह यहाँ क्या होना चाहिए था? टोंक होना चाहिए। अगला प्रश्न है, राजस्थान में पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन था? ठीक है, निर्वाचित की बात की जा रही है, मनोनीत की नहीं की जा रही है। ठीक है, पहला ऑप्शन हीरालाल शास्त्री, टीकाराम पालीवाल, सचिन पायलट, भैरू सिंह शेखावत। इस प्रश्न का जो आपका सही आंसर रहेगा कि सर अगर मैं बात करूं सर निर्वाचित की, तो निर्वाचित जो मुख्यमंत्री थे पहले वो आपके टीकाराम पालीवाल थे। मनोनीत पूछे तो हीरालाल शास्त्री की।
मनोनीत पूछे तो आपके कौन हो गए मुख्यमंत्री? हीरालाल शास्त्री। अगला प्रश्न है तैतीसवां, राजस्थान को स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद किस श्रेणी में रखा गया था? राजस्थान को स्वतंत्रता आजादी के बाद किस श्रेणी में रखा गया था? ए श्रेणी, सी श्रेणी, बी श्रेणी या डी श्रेणी? तो इस प्रश्न का जो सही आंसर है आपका सी ऑप्शन, यानी बी श्रेणी में राजस्थान को रखा गया था, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद रखा गया। अगला प्रश्न है, जोधपुर रियासत एकीकरण के कौन से चरण में मिलती है? एकीकरण के कौन से चरण में मिलती है? तो जोधपुर रियासत की बात चल रही है, तो जोधपुर रियासत है आपके तीसरे, दूसरे, पांचवें या चतुर्थ। तो चतुर्थ चरण में जोधपुर रियासत को मिलाया जाता है, ठीक है। और जब जोधपुर रियासत, जयपुर रियासत, जैसलमेर और बीकानेर रियासत राजस्थान का बहुत बड़ा भाग मिल जाती है चतुर्थ चरण में, जिसे हम वृद्ध राजस्थान कहते हैं। 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को इसका गठन किया गया और इसी दिन 30 मार्च को हम क्या मनाते हैं सर? राजस्थान दिवस मनाते हैं। इस प्रश्न का सही आंसर डी है। आज का हमारा जो लास्ट प्रश्न रहेगा, पैंतीसवां प्रश्न है, पेन पिस्टल समझौते का संबंध किस महाराजा से है? पेन पिस्टल समझौते का संबंध बीकानेर के महाराजा सरदार सिंह, जोधपुर के महाराजा हनुवंत सिंह, जयपुर के महाराजा सवाई मान सिंह, मेवाड़ के महाराजा महाराणा भूपाल सिंह। तो चार ऑप्शन है, इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर आपका है जोधपुर के महाराजा हनुवंत सिंह है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। जब जोधपुर रियासत को चतुर्थ चरण में मिलाने का बहुत ज्यादा प्रयास कर रहे थे वीपी मेनन साहब और सरदार वल्लभ भाई पटेल, तो वीपी मेनन जी उस समय कहाँ थे? दिल्ली थे। तो इनको वहां बुलाया गया था समझौते करने के लिए, वहां इनको डराया गया, धमकाया गया। तो जोधपुर के महाराजा हनुमंत सिंह जी थे, इनकी जो इच्छा थी कि ये अपनी, ये तो खुद की अलग से रियासत रखे जोधपुर, या फिर ये पाकिस्तान में मिलना चाहते थे, राजस्थान में ये मिलना नहीं चाहते थे। तब इन पर दबाव बनाया गया, तब इन्होंने एक धमकी, जो अंग्रेज लोग और जो वीपी मेनन साहब धमकी दे रहे थे, उन धमकी का करारा जवाब दिया था। इन्होंने कहा कि अगर आपके पास गोले हैं, बंदूकें हैं, तो मैं भी अपने पास कुछ रखता हूं, क्योंकि इनको जब चेकअप करके अंदर जो मीटिंग रूम में ले गया, ले जाया गया था, तो उस समय खाली उनके पास एक पेन था, उसके अलावा इनके पास में कोई बंदूक वगैरह थी जो सब बाहर रखवा दी गई थी, ठीक है। लेकिन जब इन्होंने कहा कि मेरे पास एक ऐसा पेन है कि मैं इससे एक तरफ तो लिख सकता हूं, दूसरी तरफ उस पेन से गोली निकल जाती है, तो अभी वीपी मेनन साहब हम आपको यही खत्म कर सकते हैं। तब जाकर के वीपी मेनन साहब फिर उनसे थोड़ी धैर्य के साथ बात करते हैं, आराम से बात करते हैं, और फिर एक समझौता होता है। उस समझौते से उन्होंने उसी पेन से साइन किया था, उस समझौते पर इनकी कुछ बातें मान ली जाती है। तब कहा जाता है कि सर पेन पिस्टल समझौता है वो किस महाराजा से संबंधित है, तो जोधपुर के महाराजा हनुमंत सिंह जी से क्या है, संबंधित है। अगर हम बात करें राजस्थान में जब रिया, रियासतों का जब एकीकरण हो रहा था, तो उस एकीकरण में सबसे पहले कौन सी रियासत थी जिन्होंने उस एकीकरण की रियासत में जब विलय पर क्या किए, हस्ताक्षर किए थे, तो सबसे पहले हस्ताक्षर करने वाले बीकानेर के जो महाराजा थे सरदार सिंह थे, राजस्थान के एकीकरण में ये सबसे पहले बीकानेर वाली जो रियासत है वो विलय होती है, इन्होंने सबसे पहले साइन किए थे कि सर मैं साइन करता हूँ सबसे पहले। तो कौन से महाराजा ने साइन किए थे? सरदार सिंह ने किए थे, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। तो आज हमने राजस्थान का जो एकीकरण है उसको हमने टोटल 35 क्वेश्चन के माध्यम से पूरे एकीकरण को कवर किया, ठीक है जी। तो आप लोग क्या करेंगे सर, अब इस वीडियो को देखने के बाद कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि आपके 35 में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, ठीक है जी। अगर आपके 25 से ज़्यादा क्वेश्चन सही हो रहे हैं या 25 क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो इसका मतलब आपका राजस्थान के एकीकरण के टॉपिक से संबंधित आप सही दिशा में जा रहे हैं, बिल्कुल सही है। फिर मिलते हैं हम एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।